This part of the news is sponsored by the Nature Boon, caring naturally. Bharatiya Janata Party द्वारा घोषित प्रदेश महिला मोर्चा के पदाधिकारियों में प्रयागराज को इस बार बड़ी हिस्सेदारी मिली है। उत्तर प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी की महिला मोर्चा की अध्यक्ष गीता शाह के द्वारा जारी की गई सूची में इलाहाबाद की तीन महिलाओं को महत्वपूर्ण ज़िम्मेदारी दी गई है। जिन तीन महिलाओं को पार्टी में ये ज़िम्मेदारी दी है, उनमें डॉक्टर कृतिका अग्रवाल, श्रीमती कविता यादव और श्रीमती आकांक्षा सोनकर शामिल हैं। ज़िले की जानी मानी प्रतिष्ठित डॉक्टर कृतिका अग्रवाल को उत्तर प्रदेश महिला मोर्चा का मंत्री बनाया गया है, जबकि नामचीन समाजसेवी कविता यादव को प्रदेश मंत्री की ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। इसी तरह श्रीमती आकांक्षा सोनकर को प्रदेश मंत्री का दायित्व सौंपा गया है। पार्टी द्वारा जारी सूची में कुल 24 पदाधिकारियों में प्रयागराज को तीन महत्वपूर्ण ज़िम्मेदारी मिली है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय के पूर्व कार्यवाहक कुलपति प्रोफेसर आर आर तिवारी की पेंशन इशू कराई गई तीस किताबें वापस न करने पर रोक दी गई है। उन पर आरोप है कि रिटायर होने के बाद उन्होंने अब तक इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन को तीस किताबें और कुछ अन्य सामान नहीं लौटाया है। ऐसे में उन्हें नो ड्यूज प्रमाण पत्र नहीं मिला, जिसके चलते उनकी पेंशन रोकी गई। प्रोफेसर आर आर तिवारी 30 जून 2021 को रिटायर हुए थे। इससे पहले सामान की वापसी के लिए विश्वविद्यालय ने आशीष खरे की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय कमेटी का गठन किया था। प्रोफेसर तिवारी का कहना है कि जब सारा सामान वापस किए तो कमेटी ने उसे लेने से इनकार कर दिया। उनका कहना है कि उन्होंने कमेटी के सदस्यों से मिलने का प्रयास किया, लेकिन कोई तैयार नहीं था। ऐसे में उन्होंने इक्यासी ऐसे सामान भी इलाहाबाद विश्वविद्यालय को वापस किए कर दिए, जिसका लिस्ट में ज़िक्र तक नहीं था। इसके अलावा 178 किताबें भी विभाग के लाइब्रेरी को वापस कर दी गई। साथ ही इसकी पचासी किताबें भी विभाग को दान में दे दी। इसके बावजूद कमेटी के सदस्यों ने आरोप लगाया है कि उन्होंने 30 किताबें अभी तक वापस नहीं की है। इसके लिए प्रोफेसर तिवारी ने लिखित में कमेटी के सदस्यों से कहा है कि यदि किताबें गायब हो गई हैं तो किताबें कीमत देने को तैयार हैं। इधर विश्वविद्यालय की जनसंपर्क अधिकारी डॉक्टर जया कपूर ने भी इस बात की पुष्टि करते हुए बताया कि नो ड्यूज की वजह से प्रोफेसर तिवारी की पेंशन में विलंब हो रहा है।
पिछले कई दिनों से बंद चल रही प्रयागराज रायपुर और प्रयागराज देहरादून फ्लाइट्स का संचालन निजी विमानन कंपनी इंडिगो द्वारा एक बार फिर से शुरू किया जा रहा है। ये दोनों फ्लाइट आज 18 जुलाई से शुरू हो रही है। खास बात यह है कि दोनों ही फ्लाइट अब हर रोज़ यहाँ से उड़ान भरेंगी। कोरोना की वजह से बीच में इनका संचालन सप्ताह में तीन दिन हो रहा था। बाद में ये दोनों ही उड़ानें बंद कर दी गई थीं। इंडिगो द्वारा जारी की गई समय सारणी के हिसाब से एटीआर श्रेणी का विमान सुबह आठ बजकर पैंतीस मिनट पर रायपुर से उड़ान भरेगा, जो दस बज के बीस मिनट पर इलाहाबाद आएगा। बाद में यही विमान प्रयागराज से देहरादून के लिए ग्यारह बजकर दस मिनट पर उड़ान भरेगा, जो दोपहर एक बजकर पाँच मिनट पर देहरादून एवं डेढ़ बजे वापस प्रयागराज के लिए उड़ान भरकर यहाँ दिन में तीन बजकर बीस मिनट पर पहुँचेगा। कोरोना संक्रमण की वजह से अव्यवस्थित चल रहे विश्वविद्यालयों के नए सत्र का कैलेंडर यूजीसी ने जारी कर दिया है। यूजीसी के मुताबिक अब विश्वविद्यालय में नया सत्र एक अक्टूबर से शुरू होगा। शैक्षणिक सत्र 2021-22 के लिए ये कैलेंडर जारी किया गया है, जिसमें ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में दाखिला लेने वाले छात्रों का एक अक्टूबर से शुरू हो जाएगा और इसके लिए दाखिले की प्रतिक्रिया 30 सितंबर तक शुरू हो जाएगी। कोरोना से के संभावित खतरे को देखते हुए आगामी सत्र भी ऑनलाइन और ऑफलाइन मिश्रित तरीके से चलेंगे। योगी सरकार ने सावन के महीने में होने वाली कावड़ यात्रा को रद्द कर दिया है। योगी सरकार ने प्रदेश के विभिन्न कावड़ संघों से बातचीत करने के बाद ये ऐलान किया। कोरोना की संभावित तीसरी लहर के खतरे को देखते हुए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इन संघों से अपील की थी कि वो इस बार इस यात्रा को रद्द कर दें, जिसे स्वीकार करते हुए कावड़ संघ ने मान लिया है, जिसके बाद कावड़ यात्रा रद्द करने का ऐलान कर दिया गया है। मुख्यमंत्री के एसीएस अविनाश अवस्थी और डीजीपी मुकुल गोयल को कावड़ यात्रा के मद्देनज़र दूसरे राज्यों से बातचीत करने के निर्देश दिए गए थे। अभी खबरों में बस इतना ही। आप देखते रहिए SANGAM NEWS। The news was sponsored by the Nature Boon, caring naturally.